नमस्कार, आप देख रहे हैं Swarmayi Times और मैं हूं आपके साथ शिवानी शुक्ला। दिल्ली में G20 समिट के दुनिया में भारत की भागीदारी के कई दरवाजे खोले हैं। समिट में India Middle East Europe economical corridor बनाने की घोषणा की गई है। भारत, UAE, सऊदी अरब, अमेरिका, फ्रांस, जर्मनी, इटली और यूरोपीय यूनियन सहित कुल आठ देशों में इस प्रोजेक्ट का फायदा इजरायल और जॉर्डन को भी मिलेगा। मुंबई से शुरू होने वाला यह नया कॉरिडोर चीन में बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव यानी कि बीआरआई का विकल्प होगा। बता दें कि कॉरिडोर 6000 किलोमीटर लंबा होगा और इसमें 3500 किलोमीटर समुद्र मार्ग शामिल है। भारत में किसी भी कार्गो को शिपिंग से जर्मनी पहुंचने में 36 दिन लगते थे। इस रूट से 14 दिन की बचत होगी, यानी कि कॉरिडोर को बनने के बाद भारत के यूरोप तक सामान पहुंचाने के करीब 40 प्रतिशत समय की बचत होगी। यूरोप तक सीधी पहुंच से भारत के लिए इंपोर्ट एक्सपोर्ट आसान और सस्ता होगा। अब बात करते हैं कि किन सात वजहों से भारत इस प्रोजेक्ट से जुड़ा है। सबसे पहले भारत और अमेरिका इंडो पैसिफिक क्षेत्र में काम कर रहे थे, लेकिन पहली बार दोनों मिडिल ईस्ट में साझेदारी बने हैं। दूसरा, भारत की मध्य एशिया से जमीनी कनेक्टिविटी की सबसे बड़ी बाधा पाकिस्तान का तोड़ मिल गया है। वह उन्नीस सौ इक्यावन में इस प्रयास को रोकने की कोशिश कर रहा था। तीसरा, भारत के ईरान के साथ संबंध सुधरे हैं, लेकिन अमेरिका के प्रतिबंधों के कारण ईरान के यूरेशिया तक के रूस ईरान कॉरिडोर की योजना प्रभावित होती जा रही है। चौथा, अरब देशों के साथ ही भागीदारी बढ़ी है। UAE और सऊदी सरकार की भारत के साथ स्थायी कनेक्टिविटी बनाने के लिए प्रयास कर रहे हैं। पांचवा, यूरोपीय यूनियन के 2021 से 2027 के दौरान बुनियादी ढांचे के खर्च के लिए 300 मिलियन यूरोप निर्धारित किए गए थे। भारत भी इसका भागीदार बना। छठवां, अमेरिका को उम्मीद है कि इस मेगा कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट से अरब प्रायद्वीप के राजनीतिक स्थिरता आएगी और संबंध सामान्य हो सकेगा। सातवां, नया कॉरिडोर चीन के बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव का विकल्प है। कई देशों के चीन के कर्ज जाल के मुक्त मिलेगी। साथ ही G20 में अफ्रीकी यूनियन के भागीदार बनने के चीन और रूस के अफ्रीकी देशों में बढ़ती दादागिरी को रोकने से सहायता मिलेगी। अगर ये खबर पसंद आई हो तो अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर करें। साथ ही हमारे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें।